नमस्कार दोस्तों, बीसी यानी Bollywood chaloge में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका अपना रोहित त्रिपाठी। आज हम बात करने जा रहे हैं इस शुक्रवार को रिलीज़ होने वाली movie के बारे में और ये भी बात करेंगे इस फिल्म की कहानी के बारे में। दोस्तों, इस शुक्रवार यानी 2 दिसंबर को रिलीज़ होने वाली है आयुष्मान खुराना की movie एन Action hero. देखा जाए आयुष्मान खुराना की बहुत ही ज़बरदस्त एक्टिंग है। बाकी उनकी फिल्मों में हमने उनकी एक्टिंग देख रखी है, उनकी एक्टिंग बहुत ही ज़बरदस्त मानी जाती है और उन्होंने अपनी एक्टिंग के दम पे जाने कितनी फिल्में सुपर हिट भी करा दी हैं। बात करते हैं उनकी इस फिल्म के बारे में जो कि इस शुक्रवार को आ रही है एन Action hero, जिसमें आयुष्मान खुराना निभा रहे हैं एक बॉलीवुड के बहुत बड़े एक्टर का रोल। जी हाँ, वह एक इस फिल्म में बहुत बड़े बॉलीवुड एक्टर का रोल निभा रहे हैं, वो बहुत बड़े हीरो हैं और वे अपनी फिल्म के दौरान, शूटिंग के दौरान जाते हैं हरियाणा, हरियाणा के एक गांव में मैनथोती में, और वहां पे एक मर्डर हो जाता है एक लड़के का जिसका नाम होता है विक्की सोलंकी। जी हाँ दोस्तों, विक्की सोलंकी का मर्डर हो जाता है और उस मर्डर की सारी जो वो होती हैं शक, वो सारी जाती हैं आयुष्मान खुराना के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, आयुष्मान खुराना के ऊपर इस मर्डर का शक जाता है, जिसके चलते आयुष्मान खुराना लंदन भाग जाते हैं। लेकिन जो विक्की सोलंकी का भाई होता है भूरा सोलंकी, वह एक नगर पार्षद होता है और वह नेता नगरी से जुड़ा रहता है और वह काफ़ी डेंजरस होता है। देखा जाए तो वह अपने भाई के मर्डर का मर्डर के बदला लेने के लिए वह आयुष्मान खुराना के पीछे लंदन जाता है उसको मारने के लिए। और देखा जाए तो इस फिल्म में कहीं भी ये नहीं दिखाया गया है कि आयुष्मान खुराना ने विक्की सोलंकी को मारा हो, लेकिन उनके ऊपर शक जाता है और वो लंदन भाग जाते हैं, जिस कारण भारत में उनकी फिल्मों का बायकॉट होने लगता है, लोग उनको नापसंद करने लगते हैं और लोग उनके पीछे तक पड़ जाते हैं। और वहीं जो विक्की जिसका मर्डर हो जाता है उसका भाई भूरा सोलंकी आयुष्मान खुराना के पीछे पड़ जाता है और वह लंदन जाता है उसको मारने के लिए। इसी कहानी के दौरान एक और शख्स आता है जिसका नाम होता है कादर। वो भी आयुष्मान खुराना को मारना चाहता है, लेकिन क्यों मारना चाहता है ये नहीं बताया गया। और इस movie में ये सस्पेंस है जो कि हमको फिल्म देखने के बाद मालूम चलेगा कि क्या आयुष्मान खुराना ने उस लड़के का मर्डर किया था कि नहीं किया था, या भूरा सोलंकी अपने भाई के मर्डर का बदला ले पाएंगे कि नहीं, और आखिरकार ये कादर कौन है जो कि Aayushman Khurana को मारने के पीछे पड़ा है और ये क्यों मारना चाहता है। ये सब जो कहा, जो हम लोगों ने स्टोरी के जब फिल्म देखेंगे, फिल्म की स्टोरी देखेंगे, तब इन सारे सवालों का हमें जवाब मिलेगा दोस्तों। इन्हीं इसी स्टोरी से आप ये पता लगा सकते हैं ये movie कैसी है। और इस movie का जो budget है, बहुत ज़्यादा budget भी नहीं, इस movie का budget 30 से 40 करोड़ रुपए बताया जा रहा है। आपको क्या लग रहा है ये जो कहानी है, इस कहानी के दम पे क्या ये पिक्चर अपने budget को क्रॉस कर पाएगी? क्या Aayushman Khurana की एक्टिंग से ये फिल्म सुपर हिट हो पाएगी कि फ्लॉप हो पाएगी? दोस्तों ये आप हमको कमेंट में ज़रूर बताएं। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, हम आपके लिए ऐसे video और लाते रहेंगे। Bye bye.